नमस्कार प्यारे दोस्तों, देखिए इस वीडियो में हम rajasthan gk के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। और देखिए ये अपने बीएसटीसी का जो 2018 में पेपर हुआ था, bstc 2018 में जो प्रश्न पूछे गए हैं अपने rajasthan gk के, ये इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए एक तरह से आपके लिए बीएसटीसी एग्जाम के लिए मॉडल पेपर है, मॉडल पेपर बिल्कुल इसी पैटर्न पर आपके आगे भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाने वाले हैं प्री बीएसटीसी एग्जाम में। तो देखिए आपको वीडियो अंत तक देखना है। शुरुआत करें अगर पहले प्रश्न से, क्या कह रहा है पहला प्रश्न अपने, हेला ख्याल दंगल राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? तो देखिए हेला ख्याल अपने किस जिले में संबंधित है अपने? तो देखिए राजस्थान के लोक नाट्य आप जब पढ़ते हैं उसमें अपने ख्याल का टॉपिक भी आता है। तो देखिए हेला ख्याल अपने दौसा जिले से संबंधित है, दौसा जिला हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। हेला ख्याल अपने दौसा से संबंधित है, लाल सोट दौसा। क्वेश्चन बावन है, पिछवई कला किससे संबंधित है? मीराबाई, राम सीता, महादेव या श्री कृष्ण? तो देखिए पिछवाई कला अपने संबंधित है किससे? श्री कृष्ण से। श्री कृष्ण की जीवन लीलाओं का अपने एक तरह से कपड़ों पर चित्र प्रदर्शन करके जो अपने नाथद्वारा, नाथद्वारा में ये किया जाता है, तो नाथद्वारा की पिछवाई कला प्रसिद्ध है और श्री कृष्ण से संबंधित है। ऑप्शन डी है इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम घनत्व वाले जिले कौन से हैं? क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए आप साथ साथ कमेंट करते हुए भी चल सकते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार अगर बात करें तो राजस्थान में सबसे आ, कम घनत्व किसका है अपने? जैसलमेर का। उसके बाद किसका है अपने? बीकानेर का। तो जैसलमेर बीकानेर हो जाएगा इसका correct answer option C. Jaisalmer का अगर बात करें तो यहाँ पर घनत्व कितना है? सत्रह, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और बीकानेर का अगर बात करें तो अठहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और इसके बाद अगर बात करें बीकानेर के बाद अपने बाड़मेर का नंबर आता है, बाड़मेर अपने बानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर इसका जनसंख्या घनत्व है। तो जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर ये इसका सही क्रम हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो देखिए राजस्थान का पहला पवन ऊर्जा संयंत्र अपने, क्या हो जाएगा इसका आंसर? अमर सागर जैसलमेर में स्थापित किया गया था, अमर सागर जैसलमेर में, ऑप्शन ए। क्वेश्चन पचपन, बाहरी आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो देखिए बाहरी आभूषण अपने नाक में पहना जाता है। देखिए इस पेपर से आप आइडिया लगा सकते हैं कि किस किस टॉपिक से किस प्रकार प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे एक राजस्थान के आभूषण से प्रश्न आता है, एक अपने जो भी ऊर्जा संयंत्र है यहाँ से प्रश्न आ सकता है, एक अपने राजस्थान के लोक नाट्य हो गया, महाराणा प्रताप से एक हमेशा प्रश्न आता है। महाराणा प्रताप का राज तिलक कहाँ हुआ था? क्या हो जाएगा इसका आंसर? महाराणा प्रताप का राज तिलक अपने गोगुंदा में होता है, ऑप्शन बी है इसका करेक्ट आंसर। गोगुंदा में अपने महाराणा प्रताप का राज तिलक हुआ था। अगला प्रश्न है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे रतन सिंह ने अपने दरबार से निकाल दिया था तथा वह बाद में अलाउद्दीन खिलजी की शरण में चला गया था? तो ऐसा कौन सा व्यक्ति है अपने? ये है अपने चेतन राघव या फिर राघव चेतन। ये अपने रतन सिंह के दरबार में था, बाद में इसको रतन सिंह जी ने निकाल दिया था और ये बाद में जाकर अलाउद्दीन खिलजी से मिल गया था। और अपने अलाउद्दीन खिलजी ने बाद में 1303 में चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण करके चित्तौड़गढ़ पर अधिकार कर लिया था और चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर अपने खिजराबाद रख दिया था। और रानी पद्मिनी के नेतृत्व में यहाँ पर क्या होता है? जौहर होता है। रानी पद्मिनी कौन है अपने? रतन सिंह की पत्नी है। तो तेरह सौ तीन आप ये ध्यान रखें, इसमें अपने अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर अधिकार किया था। अगला प्रश्न है, राजस्थान में बोमट क्षेत्र किससे संबंधित है? तो देखिए बोमट क्षेत्र अपने मेवाड़ में जहाँ पर भील जनजाति रहती है पहाड़ी क्षेत्र में, वो अपने बोमट क्षेत्र कहलाता है। तो अपने उदयपुर से संबंधित है, ऑप्शन ए है इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम क्या था? तो देखिए प्रथम राजस्थानी फिल्म अपने नजरानो या निजरानो हो जाएगी, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार शपथ लेने वाले कौन सा क्रम है अपने? कौन से मुख्यमंत्री जिन्होंने सर्वाधिक बार शपथ ली है? तो देखिए सबसे अधिक कार्यकाल अगर पूछा जाए तो मोहनलाल सुखाड़िया अपने सत्रह वर्षों तक सत्रह वर्षों तक अपने मोहनलाल सुखाड़िया मुख्यमंत्री रहे राजस्थान के। आधुनिक राजस्थान का निर्माता कहा जाता है अपने किसे? मोहनलाल सुखाड़िया को। और इन्होंने चार बार शपथ ली थी, चार बार। इसके अलावा अगर बात करें तो तीन बार अपने हरिदेव जोशी ने ली है, हरिदेव जोशी ने, और तीन बार अपने भैरू सिंह शेखावत ने भी शपथ ली है। और इस क्रम में अब अशोक गहलोत भी आ गए हैं अपने तीन बार मुख्यमंत्री बनने वाले। तो देखिए इसमें अगर ऑप्शन देखें तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, मोहनलाल सुखाड़िया व हरिदेव जोशी, इन्होंने सबसे अधिक बार शपथ ली थी। सुखाड़िया ने अपने चार बार और हरिदेव जोशी ने अपने तीन बार मुख्यमंत्री की शपथ ली है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, डेगाना क्षेत्र राजस्थान में किस खनिज के लिए जाना जाता है? तो देखिए डेगाना क्षेत्र अपने टंगस्टन के लिए फेमस है, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, डेगाना नागौर में है अपने। अगला प्रश्न है, राजस्थान के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए राजस्थान के विभिन्न उपनाम से संबंधित हंड्रेड परसेंट एक प्रश्न आता है, उपनाम वाला वीडियो भी आप जाकर देख सकते हैं, हमारे इस चैनल पर मिल जाएगा। तो देखिए राजस्थान के गांधी अगर आ जाए तो गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है। भोगीलाल पांड्या अपने वागड़ के गांधी हैं। जानकी लाल भांड अपने कौन है? ये अपने राजस्थान का मंकी मैन कहा जाता है। तो आप ध्यान रखें गोकुल भाई भट्ट हो जाएगा अपने राजस्थान के गांधी, ये अपने सिरोही जिले से संबंधित हैं, सिरोही जिले में से संबंधित हो जाएगा ये सिरोही हातल गांव, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ स्थित है? तो एकमात्र पक्षी चिकित्सालय अगर पूछ ले तो जयपुर में है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर जयपुर में। क्वेश्चन चौसठ है, लाग बाग क्या था? तो देखिए लाग बाग क्या था, जब हम किसान आंदोलन पढ़ते हैं उसमें पढ़ते हैं लाग बाग क्या था, अपने किसानों पर आरोपित जो कर है उसको लाग बाग के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, राजस्थान अपने वर्तमान स्वरूप में कब आया है? तो देखिए राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूरा होता हुआ था और सातवां चरण अपने एक नवंबर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के दिन पूरा हुआ था। तो अपने ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। उन्नीस सौ छप्पन में अपने राजस्थान जो वर्तमान में राजस्थान है वो उन्नीस सौ छप्पन में बना था। अगला प्रश्न है, शब्द राजस्थान का पहली बार प्रयोग निम्न में से किस इतिहासकार द्वारा किया गया था? तो देखिए कर्नल जेम्स टोड ने अपने राजस्थान का सबसे पहले प्रयोग किया था। इनकी एक पुस्तक आई थी annals and antiquities of Rajasthan, अठारह सौ उनतीस में ये पुस्तक प्रकाशित हुई थी। हमने काफ़ी बार इसकी चर्चा कर ली है। राजस्थान का जो अपने परिचय देखा था उसमें हमने देखा था। तो देखिए कर्नल जेम्स टोड ने अपने राजस्थान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, कालीबंगा जो एक ऐतिहासिक स्थान है वह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बीकानेर, गंगानगर, बाड़मेर या जोधपुर? देखिए ये चारों ऑप्शन इसमें गलत हैं, ये चार ऑप्शन गलत हैं क्योंकि देखिए कालीबंगा हमने पढ़ा था, ये अपने हनुमानगढ़ में है, हनुमानगढ़ में। तो देखिए ये निश्चित तौर पर ये प्रश्न डिलीट हुआ है, यहाँ पर हनुमानगढ़ प्रिंट नहीं हुआ है बाय मिस्टेक, तो आप ध्यान रखें हनुमानगढ़ जिले में है अपने कालीबंगा। ये चार ऑप्शन इसमें गलत हैं। कालीबंगा अपने घग्गर नदी के किनारे हनुमानगढ़ जिले में है और कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ भी हमने देखा था काफ़ी बार, काली चूड़िया इसका शाब्दिक अर्थ है, काली चूड़िया। तो अपने ऑप्शन ये चारों गलत हैं, हनुमानगढ़ जिला इसका सही होगा। अगला प्रश्न, ताम्र संस्कृति के चिन्ह किस जिले में उपलब्ध हैं? तो देखिए ताम्र संस्कृति के चिन्ह अगर पूछा जाए तो आहड़ सभ्यता अपने उदयपुर में है, आहड़ सभ्यता उदयपुर में, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इसको ताम्रवती नगरी, धूलकोट सभ्यता, आगाटपुर आदि नामों से जाना जाता है। क्वेश्चन उनसत्तर है, सिरवी जाति खेती से जुड़ी हुई है और ये अधिकांशतः किस जिले में पाई जाती है? तो देखिए सिरवी जाति मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो जोधपुर जिले में पाई जाती है। जोधपुर के अलावा पाली के कुछ हिस्सों में भी मिलती है, लेकिन मुख्य रूप से अपने जोधपुर जिला हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन सत्तर है, मेवाड़ के सिसोदियाओं को निम्न में से माना जाता है क्या? तो मेवाड़ के सिसोदिया अपने सूर्यवंशी माने जाते हैं, ऑप्शन ए सूर्यवंशी। अगला प्रश्न है, राजस्थान की पहली औपचारिक व्याकरण किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए राजस्थान की पहली औपचारिक व्याकरण अपने हेमचंद्र सूरी, ऑप्शन डी। संगीत के जयपुर घराने के प्रसिद्ध संगीतकार कौन जाने जाते हैं? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए अपने मल्लिकार्जुन मंसूर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ये अपने जयपुर घराने से संबंधित हैं, मल्लिकार्जुन मंसूर। राजस्थान की फड़ चित्रकारी चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी हुई है? तो देखिए फड़ चित्रकारी अपने अगर देखा जाए तो अपने इसके लिए शाहपुरा भीलवाड़ा प्रसिद्ध है और ये अपने मेवाड़ स्कूल से जुड़ी हुई है, Mewar school, option C correct answer है।
अगला प्रश्न है, कालबेलिया नृत्य राजस्थान के किस जिले से है? जोधपुर, उदयपुर, अलवर या जैसलमेर? तो देखिए इसका आंसर क्या माना गया था अपने? जैसलमेर माना गया है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, बगरू की छपाई राजस्थान के किस हिस्से से है? तो देखिए बगरू की छपाई आ जाए तो अपने जयपुर जिले की प्रसिद्ध है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन छिहत्तर है, बाला किला कहाँ स्थित है? तो देखिए बाला किला अपने अलवर में स्थित है, इसको कुंवारा किला भी कहा जाता है, कुंवारा किला। तो बाला किला अपने अलवर में है। राजस्थान में सबसे लंबे समय तक किसने मुख्यमंत्री पद पर काम किया है? तो देखिए सबसे अधिक समय तक अपने मोहनलाल सुखाड़िया, मोहनलाल सुखाड़िया अपने सत्रह वर्षों तक, सत्रह वर्षों तक ये राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे हैं। और आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी अपने किसे कहा जाता है? मोहनलाल सुखाड़िया को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, दौलत राम सारण को राजस्थान में संबोधित किया जाता है क्या कहकर? तो देखिए दौलत राम सारण, देखिए राजस्थान के उपनाम से संबंधित ये अपने दो प्रश्न आ गए हैं इस वीडियो में। तो 2018 में अपने राजस्थान के उपनाम से संबंधित अपने दो प्रश्न पूछे गए हैं। और एक आगे प्रश्न आएगा, नीला शहर किसे कहते हैं? ये भी अपने उपनाम वाले, यानी कि तीन प्रश्न अपने एक उपनाम टॉपिक से कवर हो रहे हैं। तो आपको विभिन्न शहरों के उपनाम और विभिन्न व्यक्तियों के उपनाम जरूर से जरूर देखकर जाने हैं। तो देखिए दौलत राम, राम सारण को अपने किसानों का मसीहा कहा जाता है, किसानों का मसीहा। अगला प्रश्न है, राजस्थान विकास पार्टी की स्थापना किसने की है अपने? बूटा सिंह, ऑप्शन बी बूटा सिंह। चौदहवीं विधानसभा के सभापति कौन है? तो देखिए 2018 की बात कर रहे हैं, ये पेपर 18 में हुआ था, उस समय चौदहवीं विधानसभा संचालित थी, उसमें चौदहवीं विधान विधानसभा थी, उसमें मुख्यमंत्री कौन थी अपने? वसुंधरा राजे थी। तो कैलाश मेघवाल उस समय अपने कौन थे? ये थे विधानसभा अध्यक्ष। और वर्तमान में कौन है अपने? सीपी जोशी हैं, सीपी जोशी। मुख्यमंत्री कौन है अपने? अशोक गहलोत हैं। और वर्तमान में पंद्रहवीं विधानसभा है, पंद्रहवीं विधानसभा का गठन किया जा चुका है अपने 2018 दिसंबर में। तो आप ध्यान रखें चौदहवीं की अगर बात करें तो ये अपने करण जी के संबंधित प्रश्न है उस समय का, तो कैलाश मेघवाल हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, कैलाश मेघवाल। अगला प्रश्न है, राजस्थान में वर्षा का समय कितनी बार होता है? तो देखिए राजस्थान में वर्षा का समय अपने दो बार होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इंदिरा गांधी नहर की आवश्यकता पानी के अभाव से हुई है, पानी के अभाव के कारण अपने इंदिरा गांधी नहर की आवश्यकता हुई है, ऑप्शन सी है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन तिरासी है, लूणी नदी का उद्गम स्थान निम्न में से किस जिले से है? तो देखिए लूणी नदी अपने अजमेर की नाग पहाड़ियों से निकलती है, नाग पहाड़ी से अजमेर की, और इसको आधी खारी, आधी खारी और आधी मीठी नदी के नाम से भी जानते हैं, आधी खारी और आधी मीठी। बालोतरा बाड़मेर के बाद अपने इसका जल क्या हो जाता है? खारा हो जाता है लूणी नदी का। अजमेर से बालोतरा तक तो अपने क्या है, मीठा जल रहता है और बाद में ये खारा हो जाता है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? तो देखिए चांद बावड़ी अपने आभानेरी, आभानेरी कहाँ है अपने? दौसा में। तो आभानेरी दौसा में स्थित है चांद बावड़ी, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न, राजस्थान के किस शहर को नीला शहर कहा जाता है? तो देखिए नीला शहर आ जाए तो अपने जोधपुर को कहते हैं। सफ़ेद शहर आ जाए, सफ़ेद शहर, तो ये किसे कहते हैं? अपने उदयपुर को कहते हैं। अपने गुलाबी नगरी आ जाए तो अपने जयपुर को कहते हैं। स्वर्ण नगरी आ जाए तो अपने किसे कहते हैं? आप ये कमेंट करके बताइए, स्वर्ण नगरी किसे कहते हैं अपने राजस्थान में, आपको कमेंट करके बताना है। तो नीला शहर अपने जोधपुर को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, गार्डन बड़ा बाग कहाँ स्थित है? गार्डन बड़ा बाग अपने जैसलमेर जिले में है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर, जैसलमेर जिले में। क्वेश्चन इक्यासी है, विजय सिंह पथिक राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने एक समाचार पत्र निकाला था जो किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए विजय सिंह पथिक ने अपने राजस्थान केसरी नाम, नामक समाचार पत्र निकाला है। ऑप्शन ए है करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, हबीब तनवीर की फिल्म चरणदास चोर राजस्थान के किस लेखक द्वारा लिखी गई है? तो देखिए चरणदास चोर अपने हबीब तनवीर की फिल्म है और अपने विजयदान देथा के द्वारा लिखी गई है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, विजयदान देथा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में निम्न में से किसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? तो देखिए अपने चार से पांच प्रश्न अपने करंट जीके से पूछे जाते हैं। राजस्थान के करंट जीके विभिन्न जो मंत्रिमंडल हैं या फिर अपने विभिन्न पुरस्कार हैं, विभिन्न जो अपने खिलाड़ी हैं, इनसे संबंधित अपने चार से पांच प्रश्न अपने करंट जीके के आते हैं। तो देखिए अपने पद्म विभूषण अपने नरेश चंद्र को दिया गया है, ऑप्शन डी। कमल, कमलेश नागरकोटी भारत अंडर 19 विश्व कप आ, आ, खेला है अपने, ये अपने राजस्थान से संबंधित है। तो ये अपने किस वर्ष हुआ था? 2018 में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के शुष्क रेगिस्तान में भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है किसके साथ? तो देखिए राजस्थान मात्र एक देश से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, राजस्थान पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हैं। और राजस्थान के चार जिले ऊपर ऊपर अपने गंगानगर, फिर अपने जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, ये चार जिले अपने सीमा बनाते हैं पाकिस्तान के साथ। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन सी पाकिस्तान के साथ अपने राजस्थान का शुष्क रेगिस्तान लगता है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। और 1070 किलोमीटर अपने सीमा बनाता है पाकिस्तान के साथ अपने राजस्थान, 1070 किलोमीटर। और इसको क्या कहते हैं? रेड क्लिफ रेखा के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तरी अरावली क्षेत्र में राजस्थान का निम्न निम्न जिला सम्मिलित है, कौन सा जिला? तो देखिए उत्तरी अरावली में अपने दौसा जिला हो जाएगा करेक्ट आंसर इन चार ऑप्शन में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ भारत में राजस्थान के नागौर से किस वर्ष हुआ था? तो देखिए नागौर से अपने पंचायती राज अपने उन्नीस सौ उनसाठ में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ के दिन शुरू हुई थी। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और ये उद्घाटन किसने किया था? अपने जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। मीणा समुदाय का परंपरागत नेता किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए मीणा जनजाति का परंपरागत नेता अपने पटेल कहलाता है और अपने गमेती, गमेती भील जनजाति का नेता कहलाता है गमेती। आप ध्यान रखें मीणा का हो जाएगा अपने पटेल।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मार्ग संख्या आठ जो दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है, राजस्थान में गुजरता है, ये राजस्थान में कितने किलोमीटर का है? तो अपने छह सौ अट्ठासी kilometre, option C correct answer है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई है? तो देखिए राजस्थान में केंद्रीय विश्वविद्यालय अपने 2009 में इसकी स्थापना हुई है, ऑप्शन सी है इसका करेक्ट आंसर। राजस्थान में कितने केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं? एक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2017 का साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी पुरस्कार किसे दिया गया? तो देखिए साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी पुरस्कार अगर पूछा जाए तो नीरज डालिया को दिया गया है, अपने नीरज डालिया को अपने ये दिया गया है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो देखिए वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना अपने 1935 में हुई है, अपने टोंक में, निवाई टोंक, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन निन्यानवे है, राजस्थान मानवाधिकार आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए राजस्थान मानवाधिकार आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष अपने कांता कुमारी भटनागर है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। और क्वेश्चन सौ है अपने, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन है? तो देखिए राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव अपने कुशाल सिंह है, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, कुशाल सिंह इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों ये थे इस वीडियो के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न अपने राजस्थान जीके के, जो अपने 2018 के पेपर में पूछे गए अपने प्री बीएसटीसी। तो देखिए बिल्कुल इसी तरह का पेपर आपके आगे भी आने वाला है, तो इस एग्जाम पैटर्न पर आप तैयारी कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।